हेलो गाइस, इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप mongo नाम की जो एरर आती है हमारी, जब हम अपने कमांड लाइन पे से स्टार्ट करते हैं तो हमारी इस तरह की एरर आती है, the terms mongo is not recognise. तो बेसिकली एरर क्यों आती है, जो mongo है ये हमारी शेल है जिसके थ्रू हम अपनी mongo डी सर्वर में ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं कमांड के थ्रू। तो ये अगर हम स्टार्ट करते हैं तो हमें ये इस तरह की एरर मिलती है। एंड बिल्कुल सिंपल वे में हम इसे फिक्स करेंगे। तो इस इसे फिक्स करने से पहले आपको कुछ चीज़ समझनी पड़ेंगी। यहाँ पर मैं अगर आपको लेके चलूँ एंड यहाँ पर आप चीज़ों को समझो, जो MongoDB है उस वो हमारा 6.0 लॉन्च हो चुका है एंड उससे पहले जो वर्जन था वो था हमारा 5.0। जब हम 5.0 को इंस्टॉल करते थे तो हमें यहाँ पर मिलती थी MongoD और mongo और MongoDB compass and folder एक बनता था। ये जब हम इंस्टॉल करते जब हम इंस्टॉल करते थे तो ये ऑटोमेटिकली हमें यहाँ पर एक फोल्डर बना हुआ मिलता था और ये हमें तीन फाइल मिलती थी। अब देखो MongoD क्या है, MongoD हमारा सर्वर है और mongo क्या, mongo हमारी शेल है जिसके थ्रू हम अपने MongoD सर्वर में ऑपरेशन परफॉर्म करते थे। और जो हमारा MongoDB and MongoDB हम MongoDB compass जो है हमारा वो ग्राफिक यूजर इंटरफेस हमारा है। और एंड लेकिन यहाँ पर जब हम अपना mongo 6.0 को इंस्टॉल करते हैं तो हमें यहाँ पर तीन फाइल ना मिलकर बल्कि दो ही फाइल मिलती थी और ना ही हमारा फोल्डर यहाँ पर क्रिएट होता था। तो यहाँ पर जो हमारी फाइल मिलती है वो मिलती है MongoD server, MongoDB campus और ये हमारा ग्राफिक यूजर इंटरफेस और mongo जो हमारी है SH जो कि mongo shell है हमारी, वो हमें यहाँ पर नहीं मिलती। तो ये हमें सब मैनुअली करना पड़ता है 6.0 में, तो इसीलिए हमारी यहाँ पर ये एरर आती है। जब आप 6.0 को इंस्टॉल करते हो तो आपको ये mongo की एरर आती है कि mongo is not terms of recognise तरीके से एरर आती है। एंड यहाँ पर आपको एक फोल्डर भी क्रिएट करना पड़ेगा। तो किस तरीके से एरर को फिक्स करते हैं, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले आपका ब्राउजर अपना ब्राउजर ओपन कर लेना, mongo community server नाम से आप डाल दोगे तो यहाँ पर आप आ जाओगे। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहाँ से आप ये डाउनलोड कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपको जो MongoD है मैं यहाँ पर से डाउनलोड कर लेता हूँ, विंडो के लिए कर रहे हैं हम ये, तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। यहाँ पर 6.0 देख सकते हो इसका वर्जन। और यहाँ पर आपको आना और आने के बाद जैसे ये आप डाउनलोड हो जाएगा और इसके बाद आपको टूल्स पे क्लिक करना। जैसे टूल्स पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको मिलेगी mongo shell इस तरीके से। इसे आपको ओपन करना है यहाँ से और यहाँ पर जैसे ओपन करोगे यहाँ पर आपको जिप मिलेगी इस तरीके से। एंड करने के बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे ये भी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। मैं थोड़ा वीडियो को आप फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पर ये जिप में डाउनलोड होगी। एंड वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। और एंड यहाँ पर हमारी दोनों फाइल डाउनलोड हो चुकी हैं। और यहाँ पर मैं अगर डाउनलोड फोल्डर में आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर मेरा mongo shell आ चुकी है जो कि मैंने जिप में डाउनलोड करी थी और mongo DB. एंड यहाँ पर MongoDB को हम इंस्टॉल कर लेते हैं। इसे इसे आपको इंस्टॉल करना है, नेक्स्ट और एक्सेप्ट करना और नेक्स्ट एंड कंप्लीट और आपको इस तरीके से एंड नेक्स्ट कर देना और नेक्स्ट और इंस्टॉल। जस्ट आपको इतना करना, थोड़ा टाइम ले सकता है इंस्टॉल होने में, तो थोड़ा वेट करना इसे।
और यहाँ पर जैसे ही आपका इंस्टॉलेशन हो जाए, कंप्लीट होगी, तो आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये इसे हम बाद में देखेंगे, मैं इसे यहाँ से काट देता हूँ, मैं आपको इसे, इसके बारे में बाद में बताऊंगा। एंड यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना, आपको आना है अपने सी ड्राइव में, और सी ड्राइव में आने के बाद आपको आना है अपने प्रोग्राम्स फाइल में, और प्रोग्राम्स फाइल में आने के बाद आपको आना है MongoDB में, और MongoDB में आने के बाद आपको आना है सर्वर में 6.0, ये वर्जन देख सकते हो आप। एंड यहाँ पर आना बिन फोल्डर में आपको आना, यहाँ पर आपको आना, और यहाँ पर आने के बाद आपको इसका पाथ कॉपी कर लेना, और कॉपी करने के बाद कंट्रोल सी करना है, और इसका इन्वायरमेंट यहाँ पर आपको टाइप करना है इन्वायरमेंट, और यहाँ पर आपको इन्वायरमेंट सिस्टम वेरिएबल्स पे, और यहाँ पर इन्वायरमेंट वेरिएबल्स एंड पाथ पर आपको आना, और आने के बाद आपको एडिट पे क्लिक करना, एंड यहाँ पर आपको न्यू पे क्लिक करना है, और इसे कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देना। एंड इतना आपको करना, और करने के बाद इसे ओके करना, इसे ओके करना एंड इसे भी ओके कर देना। अब गाइज आपको अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आना, जहाँ पर हमने mongo जो शेल डाउनलोड करी थी जिप में, उस पर आपको राइट क्लिक करना। राइट क्लिक करोगे तो एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन आप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं अगर एक्सट्रैक्ट ऑल करूँ तो इस तरीके से एक्सट्रैक्ट कर, इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना। जैसे ही एक्सट्रैक्ट होगी तो आपको एक फोल्डर मिलेगा mongo एस एच नाम से। ये हमारी mongo शेल है, आप इस पर क्लिक करोगे एंड आपको क्या करना, यहाँ पर आना, इस पर क्लिक करना और इसे कट कर लेना इस तरीके से। और अपने जो हमारा फोल्डर था आपको विंडो सी में आना है, प्रोग्राम्स फाइल में आना एंड आपको आना है MongoDB में, और सर्वर में आपको आना, और 6.0 में आपको आना, बिन में आपको आना, और यहाँ आकर इसे कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देना है, कंटिन्यू कर देना। और ये हमारी जो mongo एस एच है ये वर्क करती है हमारी mongo जो 5.0 में हमारा जो mongo है उसका नाम हमारा 6.0 में mongo एस एच है। तो जो 5.0 है वो यहाँ पर हमारी जो 5.0 में mongo है वो हमारी 6.0 में mongo एस एच है। तो आई, आई होप आप समझ गए होंगे। एंड यहाँ पर आपको एक काम और करना, आपको एक फोल्डर क्रिएट करना। एंड यहाँ पर मैं आपको टर्मिनल पर चलता हूँ। अगर ये फोल्डर आप क्रिएट नहीं करोगे तो किस तरीके से ये वर्क कर रही है तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। मैं टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ एंड अगर मैं mongo एस एच यहाँ पर टाइप करूँ तो मेरी जो शेल है वो ओपन हो जाएगी और यहाँ से मैं ऑपरेशन परफॉर्म कर पाऊँगा जो कि मेरी MongoDB है, जो सर्वर है मेरा वहाँ पर।
यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड अगर मैं करूँ शो डीबीएस तो देख सकते हो मेरे जो डेटाबेस हैं, मेरे जो डेटाबेस हैं, जो मेरे डेटाबेस हैं MongoDB के अंदर, वो यहाँ पर शो हो रहे हैं और यहाँ से मैं डेटाबेस क्रिएट कर सकता हूँ। बेसिकली जो भी आप mongo मैं mongo के थ्रू करते थे 5.0 में, वो आप यहाँ पर कर सकते हो, क्योंकि ये भी हमारी शेल है और वो भी हमारी शेल है। इसका सिर्फ नाम चेंज हो चुका, mongo एस एच है, वहाँ पर ये mongo है। एंड इसके बाद अगर आ, मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पर मैं इसे एग्जिट कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ से एग्जिट कर देता हूँ मैं इसे। एंड इसके बाद मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ जो हमारा फोल्डर है, अगर हम उसे नहीं बनाएंगे तो क्या होगा। यहाँ पर आपको mongo डी जो कि हमारा सर्वर है, अगर मैं इसे दिखाऊं आपको तो यहाँ पर आपको एक एरर दिखेगी, मैं आपको वो एरर दिखा देता हूँ। बेसिकली इस सर्वर को आपको स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जब भी हमारी विंडो स्टार्ट होती है तो ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। मैं तो आपको वो एरर दिखाने के लिए इसे स्टार्ट किया एंड यहाँ पर मैं आपको वो एरर दिखा देता हूँ, देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर आपका डेटा जो भी होगा वो जाकर सेव होगा, जो भी आप यहाँ पर ऑपरेशंस परफॉर्म करोगे। तो ये data and DB not found, इसे आपको क्रिएट करना पड़ेगा अपने सी ड्राइव में जाके। मैं किस तरीके से आपको क्रिएट करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको अपने फाइल को ओपन कर लेना एंड यहाँ से आपको सी ड्राइव में आना और आने के बाद आपको यहाँ पर आपको इस तरीके से यहाँ पर आपको न्यू करके एक फोल्डर क्रिएट कर लेना जिसका नाम रखोगे डेटा। एंड डेटा के अंदर आप एक फोल्डर और बनाओगे जिसका नाम रखोगे आप डीबी। बस आप, आपको इतना करना और आपका कंप्लीट सेटअप हो चुका। अब हम हमने जो शुरू में किया था mongo कैंपस नाम से जो था हमारा, जो हमारा MongoDB कैंपस था, उसे हम देख लेते हैं वो क्या है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप इसे स्टार्ट करोगे, ये ग्राफिक यूजर इंटरफेस है, ग्रा, आ, समझ सकते हो ग्राफिक यूजर इंटरफेस क्या होता है। एंड यहाँ पर आपको कनेक्ट पे क्लिक करोगे और जैसे ही आप कनेक्ट पे क्लिक करोगे आप अपने डेटाबेस से कनेक्ट हो जाओगे। MongoDB जो सर्वर है उससे आप कनेक्ट हो जाओगे। यहाँ पर आप डेटाबेस देख सकते हो और यहाँ से आप डेटाबेस को क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से आप करोगे। मैं कर देता हूँ स्टूडेंट नाम से, स्टूडेंट और नाम से एक डेटाबेस क्रिएट कर देता हूँ। कलेक्शन का नाम देता हूँ स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन और create database collections. Collection basically हमारा होता है जैसे हमारी MySQL में टेबल्स होती हैं वैसे ही हमारा इसमें कलेक्शंस होता है। देख सकते हो मेरा एक कलेक्शन स्टार्ट यहाँ पर बन चुका। अगर मैं इसे भी ओपन करूँ इस तरीके से तो यहाँ पर आप डेटा को ऐड कर सकते हो, यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट्स बना सकते हो। तो इस तरह अगर ऐड पे आप क्लिक करोगे इंसर्ट डॉक्यूमेंट्स, तो इसी के साथ यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर अगर मैं करना चाहूँ यहाँ पर नेम शुभम, इस तरीके से आप डेटाबेस इसे क्रिएट कर सकते हो, इंसर्ट कर दोगे, नेम शुभम इंसर्ट हो चुका है। इस तरीके से आप इसे कर सकते हो। एंड यहाँ पर अब मैं दोबारा आपको टर्मिनल पर लेकर चलता हूँ और यहाँ पर अगर मैं अब इसे टर्मिनल और यहाँ पर आकर टाइप करूँ mongo S H and यहाँ पर mongo एस एच टाइप करने के बाद अगर मैं अब दोबारा अब डेटाबेस को देखूँ तो मैंने एक डेटाबेस क्रिएट किया था जिसका नाम था मेरा स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डेटाबेस आ चुका, यहाँ पर आप उस डेटाबेस को देख सकते हो। तो गाइज इस तरीके से आप इस एरर को फिक्स कर सकते हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। अगर आप mongo एस एच जो है वो mongo की तरह ही वर्क करता है, जैसे हमारा mongo है, इसका नाम सिर्फ चेंज हो चुका है यहाँ पर। इसका नाम आप रीनेम भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो कि mongo ही आप नाम रखना चाहते हो इसका, तो mongo नाम जाके आप यहाँ पर रीनेम कर सकते हो। मैं अगर यहाँ पर आपको लेके चलूँ, मैं इसे रीनेम करके दिखा देता हूँ आपको। mongo जस्ट नाम ही है ये, तो mongo एस एच, तो इसका आप नाम चेंज किस तरीके से करोगे, यहाँ पर जाओगे और mongo एस इसे आप यहाँ पर करोगे और रीनेम कर देना, ठीक है। थोड़ा सा रीनेम कर सकते हो अगर आपको mongo ही टाइप करना हो तो इस तरीके से कंटिन्यू कर देना, mongo ये हमारा हो चुका है। एंड अगर मैं अब स्टार्ट करूँ, यहाँ पर पहले मैं एग्जिट कर देता हूँ इसे, ठीक है। अगर मैं mongo एस एच टाइप करूँ अब, क्योंकि mongo नाम मैंने चेंज कर दिया तो मुझे ये बताएगा कि एग्जिस्ट नहीं है। अगर mongo में टाइप करूँ अब तो ये स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हो। गाइज अगर ये स्टार्ट हो चुका, मैं डेटाबेस शो कर देता हूँ डीबीएस। गाइज अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इसकी इससे आपकी थोड़ी भी हेल्प हुई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks watching guys.